नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम एकादश पटल है यानी ग्यारहवें अध्याय के अभ्यास प्रश्न हल करेंगे। विद्यार्थियों, अभ्यास प्रश्न हल करने से पहले हमें इसके शब्दार्थ जान लेना जरूरी है। आपको यहाँ लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, जिनमें हमारा पहला शब्दार्थ जो है, सबसे पहला हमारा शब्दार्थ है बालको। क्या है? बालको। तो विद्यार्थियों, आपने बालक शब्द के रूप पढ़े, जिसमें बालकः एक वचन, बालको द्विवचन और बालकः बहुवचन। बालक है एक बालक के लिए, बालको दो बालकों के लिए और बालकः अनेक बालकों के लिए। यहां हम इदम शब्द के द्विवचन के रूप पढ़ रहे थे, इसलिए यहां हमें जो शब्दार्थ दिए हुए हैं ये द्विवचन के हैं। आइए देखते हैं। यहां दिया हुआ है बालको, जिसका अर्थ होता है दो बालक। क्या अर्थ होगा? दो बालक। ठीक है, क्योंकि ये बालक का द्विवचन का रूप है बालको। ठीक है, तो यहां अर्थ जो होगा वो होगा दो बालक। ठीक इसी प्रकार से हमारा अगला है चिकित्सकों। चिकित्सकों का तात्पर्य है दो चिकित्सक। ठीक है, तो आइए लिखते हैं दो चिकित्सक, दो चिकित्सक। ठीक है, दो चिकित्सक। ठीक इसी प्रकार से अगला हमारा शब्द है पिपीलिके। ठीक है, ये स्त्रीलिंग में है और द्विवचन में है, तो पिपीलिके का अर्थ है दो चींटियां। पिपीलिके का अर्थ क्या हो जाएगा? दो चींटियां, दो चींटियां। ठीक है, इसी प्रकार से कर्णभूषणे, क्या है? कर्णभूषणे, जिसका अर्थ होता है दो कनफूल। कर्णभूषणे का अर्थ है दो कनफूल। यहां हम लिखेंगे दो कनफूल। ठीक है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, कर्ण आभूषण कान में पहनने का आभूषण। अगला हमारा जो शब्दार्थ है वह है वाद्य यंत्रे। तो विद्यार्थियों, वाद्य यंत्रे का यहां अर्थ जो होता है वह होता है दो बाजे। क्या अर्थ हो जाएगा? दो बाजे। हम लिख देते हैं दो बाजे। ठीक है, इसी प्रकार से अगला हमारा शब्द है पुत्रो। पुत्रो का अर्थ होता है दो पुत्र। पुत्रो दो पुत्र, तो क्या अर्थ हो जाएगा? दो पुत्र। और अगला हमारा शब्द है नद्यो। ठीक है, ये नदी जो शब्द है उसके द्विवचन में है। ठीक है, स्त्रीलिंग द्विवचन, तो हो जाएगा नद्यो। नद्यो का अर्थ होता है दो नदियां। क्या अर्थ होगा? दो नदियां। ठीक है, ठीक इसी प्रकार से अगला है कोकिले। आप लोगों ने पढ़ा होगा, कोकिले जो है वो स्त्रीलिंग का शब्द है और द्विवचन में है। इसके रूप चलते हैं कोकिला, कोकिले, कोकिला। कोकिला एक कोयल, कोकिले दो कोयल और कोकिला अनेक कोयल। ठीक है, तो यहां देखिए कोकिले अर्थ हो जाएगा दो कोयल। ठीक है, क्या अर्थ हो जाएगा? दो कोयल। ठीक इसी प्रकार से हमारा अगला जो शब्द है वह है कर्णयो। क्या है? कर्णयो। कर्णयो से तात्पर्य है दो कान। क्या अर्थ हो जाएगा? दो कान। दो कान। और हमारा अंतिम शब्दार्थ है पत्रे। विद्यार्थियों, पत्रे शब्द जो है वह द्विवचन का है, तो पत्रे जहां है वहां अर्थ हो जाएगा दो पत्ते। ठीक है, देखिए दो पत्ते। आशा करता हूं आपको समझ आया होगा। एक बार फिर से मैं इन्हें दोहराता हूं, आप ध्यान से सुनें। हमारे शब्दार्थ हैं बालकों दो बालक, चिकित्सकों दो चिकित्सक, पिपीलिके दो चींटियां, कर्ण भूषणे दो कनफूल। ठीक है, क्या हो जाएगा? दो कनफूल।
और ठीक इसी प्रकार से वाद्य यंत्रे दो बाजे, पुत्रो दो पुत्र, नद्यो दो नदियाँ, कोकिले दो कोयल, कर्णयो दो कान और पत्रे दो पत्ते। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अभ्यास प्रश्न हल करने के लिए। हमारा अभ्यास प्रश्न संख्या तीन यहाँ पर मौजूद है। अभ्यास प्रश्न संख्या तीन आपको दिखाई दे रहा है। लिखा हुआ है अधोलिखितानि पदानि संस्कृते लिखत। अर्थ होता है नीचे लिखे हुए, नीचे लिखे हुए पदों की संस्कृत लिखिए। अधोलिखितानि पदानि संस्कृते लिख, लिखत, नीचे लिखे हुए पदों को संस्कृत में लिखिए। क दो शेर, शेर जो है पुल्लिंग है जिसमें हम कहते हैं सिंह। ठीक है, यदि इसका द्विवचन हम लेंगे तो वह हो जाएगा सिंहो, अकारांत पुल्लिंग द्विवचन। ठीक है, क्या हो जाएगा? सिंहो। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सिंह। ठीक है, इसी प्रकार से यदि हम बात करें अगले की तो यहाँ पर है ख दो कुली। ठीक है, कुली से अर्थ होता है विद्यार्थियों नौकर, दास। ठीक है, जो मजदूरी का काम करता है। ठीक है, तो इसे हम भृत्य भी कह सकते हैं, भृत्य नौकर। तो इसका हम लिख सकते हैं भृत्य। क्या लिख सकते हैं? भृत्य, जिसका तात्पर्य होता है दो नौकर, दो कुली या दो दास। ठीक है, अगला यदि हम लें तो ग, यह है कुक्कुरो। ठीक है, कुक्कुरो जो है इसका मतलब है दो कुत्ते। ठीक है, यदि मैं बात करूँ हिंदी से संस्कृत बनाने की तो यहाँ दो कुत्ते, क्या हो जाएगा? दो कुत्ते। और इसकी संस्कृत यदि बनाने की बात की जाए तो यहाँ हो जाएगा कुक्कुरः। ठीक है, इसी प्रकार से यहाँ वृक्ष की बात की जा रही है तो यदि मैं कहूँ दो वृक्ष, क्या? दो वृक्ष। ठीक है, तो दो वृक्ष के लिए यदि मैं इसकी संस्कृत बनाऊँ तो हो जाएगी वृक्षो। क्या हो जाएगी? वृक्षो।
एक बार फिर से हम हल्की नजर डालते हैं। अधोलिखितानि पदानि संस्कृते लिखत, निम्नलिखित पदों को संस्कृत में लिखिए। दो शेर सिंह, सिंह का द्विवचन। दो कुली भृत्य, दो कुत्ते कुक्कुरो, दो वृक्ष तो वृक्षो। आशा करता हूं बिल्कुल स्पष्ट होगा। अब बात करते हैं चौथे प्रश्न की। चौथा प्रश्न का हल करने से पहले हम इसे पढ़ते हैं। उदाहरणानुसारम वाक्य निर्माणम कुरुत। उदाहरण के अनुसार वाक्यों का निर्माण कीजिए। हमें एक उदाहरण दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन उदाहरण को भी हम यहां हल करके देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बार जो है वह है नंबर एक पर हमें दिया हुआ है एमो बालको, ठीक है। तो माना कि हम नंबर एक पर गच्छत क्रिया का यूज करेंगे, दो पर क्रीडत है, तीन पर रुदत है और चार पर पठत है। इस प्रकार से हम चारों क्रियाओं का प्रयोग इमो बालकों के साथ करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। तो पहले नंबर पर हम लिखेंगे इमो बालको, इमो बालको जो हमें दिया हुआ है गच्छत है। पहली क्रिया क्या प्रयोग में लेंगे? गच्छत, ठीक है। यह हमारा पहला वाक्य बनकर तैयार है, इमो बालको गच्छत। ठीक इसी प्रकार से हम दूसरी क्रिया का यूज करेंगे। हमारे पास दूसरी क्रिया है क्रीडत है। दूसरी क्रिया क्या है? क्रीडत है। तो हम लिख सकते हैं इमो बालको क्रीडत। क्या लिखेंगे? आइए देखते हैं। इमो बालको क्रीडत है, ठीक है, इमो बालको क्रीडत है। यह हमारा दूसरा वाक्य कंप्लीट हो जाता है। ठीक इसी प्रकार से तीसरी क्रिया का प्रयोग हम इमो बालकों के साथ करेंगे और हमारा सेंटेंस बनकर तैयार हो जाएगा इमो बालको रुदत है। क्या बनेगा? इमो बालको रुदत है। तो देखिए नंबर तीन पर इमो बालको रुदत, ठीक है, इमो बालको रुदत है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से चौथा जो है इमो बालको पठत है। क्या हो जाएगा? इमो इमो बालको पठत है। देखिए, हमने उदाहरण को सॉल्व किया। उदाहरण हमें बताता है इमो बालको, तो हम पहली क्रिया का प्रयोग करेंगे गच्छत है, अर्थ हो जाएगा ये दो बालक जाते हैं। इसी प्रकार से दूसरे नंबर पर क्रिया जो है क्रीडत है, हमारा वाक्य बनकर सामने आएगा इमो बालको क्रीडत है, अर्थ हो जाएगा ये दो बालक खेलते हैं। तीसरी क्रिया का प्रयोग करने पर इमो बालको रोदत है, तो ये दो बालक रोते हैं। चौथे नंबर पर इमो बालको पठते है, तो ये दो बालक पढ़ते हैं। ठीक है, इस प्रकार से हमारा उदाहरण हमने हल करके देखा। ठीक इसी उदाहरण के अनुसार हम अगला प्रश्न हल करने की कोशिश करेंगे। अभी आपने देखा किस प्रकार से हम क्रिया का प्रयोग बीच में दिए हुए शब्दों के साथ करते हैं, जिसमें सर्वनाम शब्द और कर्ता होता है। तो देखिए क, इसमें हमें दिया हुआ है स्तः, भवतः, पततः और शोभेते। इन चारों के साथ हमें प्रयोग करना है इमे फले। क्या प्रयोग करना है? इमे फले। तो इमे फले के साथ हमें इन चारों का प्रयोग करना है, ठीक जैसा हमने पिछले उदाहरण में किया उसी प्रकार से हमें वाक्य निर्माण करना है। तो आइए वाक्य निर्माण की शुरुआत करते हैं। हमारा सबसे पहला पहला वाक्य हम बना करके देखते हैं। तो हमारा पहला वाक्य बनेगा, माना कि हम सबसे पहली बार प्रयोग में लेंगे स्तः, तो नंबर एक पर स्तः, दो पर भवतः, तीन पर पतते और चार पर शोभेते। इस प्रकार इन चारों का हम बारी बारी से प्रयोग करेंगे। आइए देखते हैं। पहला हमारा होगा इमे फले स्तः। क्या हो जाएगा? ये दो फल हैं। क्या अर्थ हो जाएगा? ये दो फल हैं। दूसरे नंबर पर हम प्रयोग में लेंगे इमे फले भवत है। क्या हो जाएगा? इमे फले भवत है। ठीक है। और यदि मैं बात करूं तीसरे नंबर की, तो नंबर तीन पर हो जाएगा इमे फले और पतत है, क्या हो जाएगा? पतत है। ठीक है, इमे फले पतत है, ये दो फल गिरते हैं। क्या अर्थ होगा? ये दो फल गिरते हैं। ठीक इसी प्रकार से हमारा चौथा जो है सेंटेंस वो बनेगा इमे फले, तो इमे फले शोभेते, क्या हो जाएगा? शोभेते। ठीक है, इमे फले शोभेते। एक बार फिर से हम हल्की नजर डालते हैं तो देखिए क, ये हमें उदाहरण के अनुसार हल करना है। जैसे स्तः, भवतः, पतते और शोभेते, इसे जोड़ना है इमे फले के साथ। हमने वाक्य बनाए इमे फले स्तः, इमे फले भवतः, इमे फले पततः और इमे फले शोभेते। एक बार बहुत हल्की नजर फिर से डालते हैं। अभी आपने देखा सबसे पहले हमने शब्दार्थ सॉल्व किए, जिसमें बालकों दो बालक, चिकित्सकों दो चिकित्सक, पिपीलिके दो चींटियां, कर्णभूषणे दो कनफूल, वाद्ययंत्रे दो बाजे, पुत्रो दो पुत्र, नद्यो दो नदियां, कोकिले दो कोयल, कर्णयो दो कान, पत्रे दो पत्ते। इसके बाद हमने कुछ शब्दों की संस्कृत बनाई या कुछ शब्दों का संस्कृत अनुवाद बताया, जैसे दो शेर सिंहों, दो कुली भृत्यों, दो कुत्ते कुकुरों और दो वृक्ष दो वृक्षों, वृक्षों, दो वृक्ष का क्या हो जाएगा? वृक्षों। ठीक इसी प्रकार से हमारे पास एक उदाहरण है। उदाहरण हमें दिया हुआ है और उदाहरण हमें बताता है इमो बालको गच्छते, इमो बालको क्रीडते, इमो बालको रुदते और इमो बालको पठते। ठीक इसी प्रकार से हमें उदाहरण का उपयोग करते हुए इसी प्रकार से हमने अगला क हल किया। इमे फले स्तः, इमे फले भवतः, इमे फले पतते और इमे फले शोभेते। ठीक है, इस प्रकार से ये हल हुआ। आइए अब हम आगे देखते हैं। आइए विद्यार्थियों, हमने क देखा जिसमें हमने विभिन्न शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य निर्माण किया, उदाहरण का सहयोग लिया गया। ठीक इसी प्रकार से हमारे पास ख प्रश्न मौजूद है जो कहता है कि हमें इमे कन्या के साथ इन चारों क्रियाओं का प्रयोग करना है।
हमारे पास क्रियाएं हैं, सबसे पहली बार लिखत है, नंबर दो पर स्मरत है, नंबर तीन पर है वदत है और नंबर चार पर गच्छत है। ठीक है, ये चारों क्रियाएं जो हैं वे द्विवचन की हैं और इमे कन्या के साथ इनका प्रयोग करते हुए हमें वाक्य निर्माण करना है। आइए करते हैं। सबसे पहला हमारा जो वाक्य होगा वह होगा लिखता के साथ। तो नंबर एक हम लिखेंगे इमे कन्ये। क्या लिखेंगे? इमे कन्ये। ठीक है, और पहली क्रिया लेंगे लिखत है। क्या? लिखत है। ठीक है, इमे कन्ये लिखत है, तो ये दो कन्याएं लिखती हैं। क्या अर्थ हो जाएगा? ये दो कन्याएं लिखती हैं। ठीक इसी प्रकार से नंबर दो, दो पर हम देखेंगे हमारी क्रिया है स्मरत है, जिसका मतलब होता है याद करना। तो देखिए हम लिखेंगे इमे कन्ये स्मरतः। क्या लिखेंगे? इमे कन्ये स्मरतः। तो अर्थ हो जाएगा ये दो कन्याएं याद करती हैं। इमे कन्ये स्मरतः। क्या हो जाएगा? इमे कन्ये स्मरतः। तो ये दो कन्याएं याद करती हैं। ठीक इसी प्रकार से हमारा तीसरा सेंटेंस होगा वदतः के साथ। ठीक है, वदतः का मतलब है बोलते हैं, बोलती हैं। तो यह द्विवचन की क्रिया है, इमे कन्या के साथ इसका प्रयोग करेंगे। लिखेंगे इमे कन्ये, इमे कन्ये वदतः। क्या लिखेंगे? वदतः। इमे कन्ये वदतः, ये दो कन्याएं बोलती हैं। ये दो कन्याएं बोलती हैं। ठीक है, इसी प्रकार से हमारा चौथा वाक्य जो होगा वह गच्छत क्रिया के साथ होगा। कौन सी क्रिया के साथ होगा? गच्छत क्रिया के साथ। तो हम चौथे में लिखना शुरू करेंगे। यह हमारा चौथा पॉइंट है, इमे कन्ये गच्छते। तो इमे कन्ये गच्छत है, ठीक है, इमे कन्ये गच्छते। निश्चित तौर पर समझ में आया होगा। एक बार फिर हम दोहरान करते हैं। हमें दिया हुआ है इमे कन्ये, इसके साथ हमें चार क्रियाओं का प्रयोग करना है। पहली बार लिखत है, स्मरत है, वदत है और गच्छत है। हमने चारों क्रियाओं का बारी बारी से प्रयोग किया, जिसमें हमने देखा इमे कन्ये लिखत है, ये दो कन्याएं लिखती हैं। इमे कन्ये स्मरत है, ये दो कन्याएं याद करती हैं। इमे कन्ये वदत है, ये दो कन्याएं बोलती हैं। और इमे कन्ये गच्छते, तो ये दो कन्याएं जाती हैं। ठीक है, आइए अब हम ग देखते हैं। हमारा ग जो प्रश्न है यह हमें कहता है हमारे पास इमे अजय, ठीक है, अजय से तात्पर्य दो बकरियां, ठीक है, ये अजय स्त्रीलिंग द्विवचन का रूप है। और हमारे पास क्रियाएं हैं, क्रियाओं में चरत है नंबर एक पर, जिसका अर्थ होता है चरते हैं, चरती हैं। नंबर दो पर जो है वो है गच्छत है, अर्थ होता है जाते हैं, जाती हैं, दो के लिए। और स्वपत है, स्वपत है जो है इसका अर्थ होता है सोते हैं, सोती हैं। और आगच्छते आते हैं, आती हैं। इन सब का प्रयोग दो के लिए किया जाएगा। या हमारे पास है इमे अजय, ठीक है, तो ये दो बकरियां, ठीक है, इमे अजय अर्थ क्या हो जाएगा, ये दो बकरियां, नंबर एक पर इमे अजय, तो पहली क्रिया का प्रयोग करेंगे, हो जाएगा इमे अजय चरत है। क्या लिखेंगे हम, इमे अजय चरत है, अर्थ हो जाएगा ये दो बकरियां चरती हैं। क्या अर्थ हो जाएगा, ये दो बकरियां चरती हैं। ठीक इसी प्रकार से दूसरी क्रिया की बात करें तो दूसरी क्रिया है गच्छते। दूसरी क्रिया कौन सी है, गच्छते। गच्छते का प्रयोग करने पर यह हमारा वाक्य बनेगा इमे अजय गच्छते, और अर्थ प्रदान करेगा ये दो बकरियां जाती हैं। क्या अर्थ देगा, ये दो बकरियां जाती हैं। आइए दूसरा सेंटेंस तैयार करते हैं। तो इमे अजय गच्छते, ठीक है, इमे अजय गच्छत, क्या हो जाएगा? इमे अजय गच्छत, ये दो बकरियाँ जाती हैं। ठीक इसी प्रकार से तीसरी क्रिया है स्वपतः, दो सोते हैं, सोती हैं। इमे अजय स्वपतः, ये दो बकरियाँ सोती हैं। नंबर तीन पर होगा इमे अजय स्वपतः, क्या हो जाएगा? इमे अजय स्वपतः, ये दो बकरियाँ सोती हैं। इसी प्रकार से हमारी चौथी क्रिया है, वह है आगच्छतः। कौन सी है? आगच्छतः। आगच्छतः का अर्थ होता है आती हैं। दो आती हैं, दो आते हैं। तो आइए इसका प्रयोग करके देखते हैं। नंबर चार, इसमें होगा इमे अजय आगच्छत। इमे अजय आगच्छत, ये दो बकरियाँ आती हैं। एक बार फिर से हम हल्की नजर घुमाते हैं। इमे अजय चरत है पहली क्रिया के साथ, इमे अजय चरत है, ये दो बकरियाँ चरती हैं। इमे अजय गच्छत है, ये दो बकरियाँ जाती हैं। इमे अजय स्वपत है, ये दो बकरियाँ सोती हैं। इमे अजय आगच्छत है, ये दो बकरियाँ आती हैं। आशा करता हूँ समझ आया होगा। अब हम बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। हमारा जो पांचवा अभ्यास प्रश्न है, आइए उसे पढ़ते हैं और देखते हैं वह क्या पूछता है। संस्कृत भाषायाम अनुवादम कुरुत, संस्कृत भाषा में अनुवाद कीजिए। हमें कुछ वाक्य दिए हैं, इन वाक्यों का हमें संस्कृत भाषा में अनुवाद करना है। संस्कृत भाषा में अनुवाद करने के लिए लेते हैं हम पहला सेंटेंस। कहता है ये दोनों बालक हैं। ठीक है, हम इदम शब्द के रूप पढ़ रहे थे। इदम शब्द के रूपों में दो, ये दो के लिए जो शब्द यूज होता है वह द्विवचन में क्या होता है? इमो। क्या शब्द काम में लिया जाता है? इमो। तो इमो और बालक जो है इसका द्विवचन में रूप क्या बनेगा? बालको। द्विवचन में बालक का रूप क्या बन जाएगा? बालको। तो हम कह सकते हैं इमो बालको स्तः। क्या कह सकते हैं? इमो बालको स्तः। आइए लिखते हैं इमो यानी ये दोनों, ये दो बालको और तह हैं। ये दोनों बालक हैं। क्या हो जाएगा? ये दोनों बालक हैं। ठीक इसी प्रकार से ये दोनों शेर दौड़ते हैं। ये दोनों शेर पुल्लिंग में है, पुल्लिंग द्विवचन इदम शब्द जो है इसका रूप बनता है एमो। शेर जो है इसे हम संस्कृत में सिंह कहते हैं, तो सिंह सिंह द्विवचन के लिए सिंह शब्द के रूप जब हम देखेंगे तो हम पाते हैं कि सिंह बनता है, सिंह। और दौड़ना इसकी धातु होती है धाव, और द्विवचन में जब हम इसका रूप देखेंगे तो हो जाएगा धावतः। क्या हो जाएगा? धावतः। तो हमारा सेंटेंस बनेगा एमओ, क्या बनेगा? एमओ, ठीक है, सिंह धावतः। क्या हो जाएगा? एमओ सिंह धावतः, ये दो शेर दौड़ते हैं, ये दो शेर दौड़ते हैं। इसी प्रकार से बात करें ग, ग कहता है ये दोनों गायें दूध देती हैं, ये दोनों गायें। तो जब हम इदम शब्द के रूपों की बात करें तो स्त्रीलिंग द्विवचन जो होता है उसमें इदम शब्द का रूप बनता है इमे। गाय जो है उसे हम संस्कृत में कहते हैं धेनु, और इसका द्विवचन में होगा धेनु, ठीक है। और दूध देती हैं तो दुग्धम ददत है, ददत क्रिया द्विवचन का रूप हो जाएगा, ठीक है। तो आइए बनाते हैं ये दोनों, तो इमे क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग में? इमे, ठीक है, गायें तो धेनु, ठीक है, दूध तो दुग्धम और ददत है, ठीक है। इमे धेनु दुग्धम ददत है, ये दोनों गायें दूध देती हैं। इसी प्रकार से हमारा अंतिम वाक्य है ये दोनों कलमे हैं, ये दोनों कलमे हैं। तो आप ये जानते होंगे कि स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग दोनों में इदम शब्द का जो द्विवचन का रूप बनता है वह इमे बनता है। क्या बनता है? इमे। तो हम दोनों कलमों के लिए प्रयोग में जो लेंगे वो लेंगे इमे। क्या लिखेंगे? इमे कलमे अस्तः। ये दो कलमे हैं। क्या लिखेंगे? ये दो कलमे हैं। इमे कलमे स्तः। ठीक है, एक बार बहुत हल्की नजर देखते हैं। या हमने हमारी ये क्रियाएं हैं, क्रियाओं के साथ इमे कन्या का प्रयोग करते हुए इमे कन्या लिखते, इमे कन्या स्मरते, इमे कन्या वदते और इमे कन्या गच्छते वाक्य बनाए। ठीक इसी प्रकार से यहाँ इमे अजय चरते, इमे अजय गच्छते, इमे अजय स्वपते और इमे अजय आगच्छते। यहाँ हमने हमारे आ, हिंदी के कुछ वाक्य हैं, इनका संस्कृत में अनुवाद किया। ये दोनों बालक हैं, इमो बालको स्तः। ये दोनों शेर दौड़ते हैं, इमो सिंहो धावते। ये दोनों गायें दूध देती हैं, इमे धेनु दुग्धम ददते। ये दोनों कलमे हैं, इमे कलमे स्तः। आइए अब हम आगे देखते हैं।